यह जगत सारा क्षणिक है और आत्मा एक नित्य है। आत्मा का अनुभव बस एकमात्र नित्य है। चैतन्य स्वभावी भगवान आत्मा अनादि अनंत शुद्ध चैतन्य मात्र है, ज्ञान मात्र है। मैं शुद्ध चैतन्य मात्र, ज्ञान मात्र भगवान आत्मा हूँ। प्रति समय यह जागृति बनी रहे, इस जागृति का नाम धर्म है। देह की प्रत्येक क्रिया के काल में और विकल्पों के बहते प्रवाह के काल में निष्क्रिय ध्रुव चैतन्य सत्ता की जागृति, यह जागृति परम धर्म है, यह जागृति परम दुर्लभ है। चैतन्य तत्व की अनुभूति से स्व संवेदन प्रत्यक्ष निर्विकल्प अनुभूति से चैतन्य तत्व की अपूर्व जागृति प्रकट होती है। कहने में आता है कि देह होने पर देहातीत दशा प्रकट होती है, विकल्प होने पर भी विकल्पातीत दशा प्रकट होती है। मगर ऐसा क्या घटित हुआ है कि ज्ञानी देह में होने पर भी देह में नहीं है? ऐसी अनुभूति क्या हो गई कि अनादिकाल का अज्ञान रूपी अंधकार दूर हो गया? ऐसे आह्लाद स्वरूप आनंद की क्या अनुभूति हुई कि अनादिकाल का अनंत दुख जैसे थम गया? इस अनुभूति को ही स्वसंवेदन प्रत्यक्ष अनुभूति कहते हैं। जहां इंद्रियों का अवलंबन नहीं है, जहां मन का अवलंबन नहीं है, जहां ज्ञान का निरंतर व्यापार होता है, ज्ञान की निरंतर धारा बहती है, मगर राग की धारा को यह ज्ञान की धारा स्पर्श नहीं करती। यह निरंतर अपनी ही सत्ता में अपनी ही अपनी ही अपनी ही अपनी ही यात्रा करता हुआ ज्ञान निरंतर जानने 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 रूप परिणमन में किसी भी परज्ञेयों की या इंद्रियों के संयोगों की या फिर प्रभावों की विकल्पों की अपेक्षा न रखता हुआ, यह धारा प्रवाह से बहता हुआ मात्र जानना जानना जानना, जितना उपयोग सूक्ष्म करके, जितनी तन्मयता से, जितनी एकाग्रता से, जितने स्वयं के प्राण को इसमें डालते हुए, चैतन्य प्राण में अपने जीवन को लगाते हुए, जो इस ध्यान की गहराई में जाता है, उसे पता ही नहीं चलता कि देह कहाँ गया है। इसलिए क्योंकि अंतर में एक अभेद और सहज और निरावलंबी स्वतंत्र अनुभूति होती है। किसी मित्र की मृत्यु हो जाए, परिवारजन की मृत्यु हो जाए, अधिक यादें हमें कब आती है? तब आती है जब उनके चले जाने के बाद में कोई काम अधूरा रह जाता हो। जैसे रोज खाते थे, पीते थे समय पर, घर की सभी वस्तुओं को समय पर पा लेते थे, मगर परिवारजन की मृत्यु होते ही अब कुछ भी नहीं है, कंगाल हो गए, तो याद आती है उनके बिना हमारा ये जीवन कैसे चलेगा, कौन रखेगा ये ध्यान, वह तो चला गया जो मसीहा था। रोते हैं, तड़पते हैं कि उनके बिना अब हमारा जीवन कैसे चलेगा। जब नहीं चलता, भूखे पेट हो तो याद आएगी, मगर फिर भी इंद्रियों के विषय के भोगों में जो रचा पचा है और जिसका भंडार खाली नहीं हुआ, उन्हें याद नहीं आती, क्योंकि वो इतने व्यस्त है। जब किसी एक में इतना व्यस्त हो जाए तो फिर कोई भी क्यों न हो, हो या न हो, उसकी याद नहीं आती। इसलिए तो जब क्रिकेट का मैच देखने के लिए इतने तन्मय हो जाते हैं, उस समय पत्नी पास में है, एक घंटे से वह पास में खड़ी है, मगर दिखाई नहीं देती। जब वह बीच में आती है तब भी ये कह देते हैं कि हट जा, पहले थी तब दिखाई क्यों नहीं दी? इसलिए क्योंकि अपना जो देखने का कार्य हो रहा है उसमें वो बीच में बाधा नहीं डाल रही। जब कोई बाधा डालता है तब लगता है कि मेरा क्या होगा।
बीच में किसी ने बाधा डाली कि अपना कार्य रुक गया। इसी बात को यहाँ समझना है कि ज्ञान का जो कार्य है, ये ज्ञान का कार्य निरंतर चल रहा है। ये इंद्रियों के होने से या इंद्रियों के न होने से इस ज्ञान के जानने के कार्य को कोई फर्क नहीं पड़ता। ये जानना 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 निरंतर हो रहा है। जब ध्यान में अंतर में डुबकी लगती है, ध्यान में एकाग्र होता है, तो उस समय देह तो वहां है नहीं। इतनी स्थिरता है कि देह वहां है नहीं, मगर देह की याद नहीं आती। क्यों भूल जाता है देह को? ज्ञानी जब उस अनुभूति की गहराई में जाता है तो पांचों इंद्रियों को इस देह के किसी भी परमाणु मात्र की याद क्यों नहीं आती? क्योंकि जहां वह अनुभूति हो रही है वहां ज्ञान का कार्य अटकता हुआ नहीं दिखाई देता। यह निरंतर जानना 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 हो ही रहा है और वह अनुभव करता है, प्रत्यक्ष अनुभव करता है। इसलिए चौथे गुणस्थान में ज्ञान तो है श्रुत ज्ञान, उस ज्ञान को भावश्रुत ज्ञान कहते हैं। यद्यपि केवल ज्ञान की तुलना में देखोगे तो परोक्ष ज्ञान है। तत्वार्थ सूत्र में जिस तरह से भेद गए हैं कि केवल ज्ञान है वह सकल पारमार्थिक प्रत्यक्ष है, और मति ज्ञान श्रुत ज्ञान ये तो परोक्ष ज्ञान है। मगर वह परोक्ष ज्ञान केवल ज्ञान की तुलना में परोक्ष ज्ञान है, मगर वर्तमान की इस निर्विकल्प अनुभूति को मुख्य करके देखो तो वह भी प्रत्यक्ष ज्ञान है। इसलिए तो स्व संवेदन प्रत्यक्ष कहते हैं। चौथे गुणस्थान में स्व संवेदन प्रत्यक्ष, वहां वो कपड़े बाधक नहीं बनते कि घर में रहता है तो वह प्रत्यक्ष अनुभव कैसे होगा। जो अनुभूति है उस अनुभूति के लिए, उस स्वभाव के लिए ये घर या दुकान या बाहर के ये कोई भी संयोग ये बाधक नहीं बनते। इसलिए इस अनुभूति को प्रत्यक्ष अनुभूति कहा है, स्व संवेदन प्रत्यक्ष अनुभूति। इस स्व संवेदन प्रत्यक्ष अनुभूति में देह का अवलंबन नहीं है, विकल्प का अवलंबन नहीं है, पांचों इंद्रियों के परमाणुओं का अवलंबन नहीं है, और इस वजह से धारा चलती रहती है। स्व संवेदन प्रत्यक्ष निर्विकल्प अनुभव, इस अनुभूति के बारे में थोड़ा गहराई से समझते हैं कि स्व संवेदन प्रत्यक्ष निर्विकल्प अनुभव में सम्यक दृष्टि ज्ञानी को वो जो प्रत्यक्ष आत्मा का वेदन होता है, संवेदन होता है, इस संवेदन के काल में क्या अनुभव में आता है और क्या अनुभव में नहीं आता, इसके थोड़े सूक्ष्म रहस्य है। इस रहस्य को हम समझते हैं। चौथे गुणस्थान में स्व संवेदन प्रत्यक्ष कहा कि भगवान आत्मा अनुभव में आया, प्रत्यक्ष अनुभव में आया, इंद्रियों के अवलंबन को लेना नहीं पड़ा। इंद्रियां बिल्कुल पास में ही पड़ी रहती है। इंद्रियों का अवलंबन तो तब लेना पड़े कि जो स्वयं में जब शक्ति न हो, स्वयं कुछ अधूरा हो, अधूरा हो तो पराये का अवलंबन लेना पड़े। और ज्ञान ने आज तक किसी का अवलंबन नहीं लिया। अवलंबन तो तब लेना पड़ता है जैसे कोई व्यक्ति कि जिसके पास अब हाथ नहीं है तो उसे किसी दूसरे का अवलंबन लेना पड़ता है कि मुझे चम्मच से खाना खिलाओ। किसी के पास में पैर नहीं है तो उसे लाठी के सहारा लेना पड़ता है कि मुझे चलने के लिए कोई चाहिए। पराये का अवलंबन उसे लेना पड़ता है जो कमजोर है। और ज्ञान है वो ज्ञान कमजोर नहीं है, इसलिए इंद्रियों को लेकर के ज्ञान जानता नहीं है। जब अनंत शक्ति अंतर में भरी पड़ी है तो इन इंद्रियों की जरूरत क्या है? जब मेरे पास में शक्ति नहीं हो तो इंद्रियों से कुछ मांगो। ऐसा ज्ञान का जोर, ऐसा चैतन्य का जोर। चौथे गुणस्थान में पहली बार निर्विकल्प अनुभव हुआ। भगवान आत्मा जो जानने में आया, केवल ज्ञान में तो लोका लोक जानने में आता है, केवल ज्ञान में भगवान आत्मा जो जानने में आता है, वह भगवान आत्मा असंख्य प्रदेशी है, भगवान आत्मा अनंत गुणों वाला है। तो असंख्य प्रदेशी और अनंत गुण, ये सब जिसमें एक एक करके विस्तार से स्पष्ट रूप से ये जो जानने में आता है, ऐसा जो अनुभव है, उस ज्ञान सहित जो अनुभव है, इसलिए केवली भगवान के अनुभव को प्रत्यक्ष अनुभव कहते हैं। और मति ज्ञान श्रुत ज्ञान में ये जो भावश्रुत ज्ञान है, वहां परोक्ष अनुभव कहा। क्यों? क्योंकि आत्मा के जो असंख्य प्रदेश है वो यहाँ पर गिने नहीं जा सकते कि एक प्रदेश, दूसरा प्रदेश, तीसरा प्रदेश, चौथे गुणस्थान में उन प्रदेशों को गिन नहीं सकते। चौथे गुणस्थान में अर्थात छद्मस्थ अवस्था में आत्मा के अनंत गुणों को गिन नहीं सकते। अनंत गुणों के बारे में तो गुरु के मुख से सुना, अनंत गुणों के बारे में तो शास्त्रों में पढ़ा कि अनंत गुण होते हैं, लिखे हुए भी कहा हमने पढ़े, वो तो केवल ज्ञान में जानने में आते हैं। तो चौथे गुणस्थान में ऐसा जानने में नहीं आता है जैसा केवली भगवान को असंख्य प्रदेश और अनंत गुण जानने में आते हैं। तो केवली परमात्मा की तुलना में ये जो श्रुत ज्ञान में असंख्य प्रदेशों का एक एक का ऐसा स्पष्ट ज्ञान नहीं हुआ, अनंत गुणों का एक एक का ऐसा स्पष्ट ज्ञान नहीं हुआ, इस वजह से चौथे गुणस्थान में आत्मा को पहचाना तो है, मगर वह ज्ञान परोक्ष ज्ञान है। फिर भी प्रत्यक्ष क्यों कहा है? स्वसंवेदन प्रत्यक्ष, क्योंकि जो असंख्य प्रदेश है जिसका ज्ञान नहीं हुआ, अनंत गुण है जिनका ज्ञान नहीं हुआ, ऐसा जो अनंत गुण और असंख्य प्रदेश न जानने पर भी जो ज्ञान स्वरूप, जो स्वरूप जो जानने में आया है, उस समय आह्लाद स्वरूप आनंद व्यक्त हुआ है। उस आनंद में, उस आनंद में स्वयं का अनुभव प्रमाण है, और वह अनुभव किसी से मांगा हुआ नहीं है। वह अनुभव शास्त्र में नहीं पढ़ा था, वह अनुभव किसी के मुख से नहीं सुना था, वह अनुभव स्वयं का ही अनुभव है। इसलिए उस अनुभव प्रमाण से जो प्रकट हुआ वह भावश्रुत ज्ञान है, उसे प्रत्यक्ष ज्ञान कहते हैं, उस अनुभव को प्रत्यक्ष अनुभव कहते हैं। तो ये दोनों भेद को पहले समझो, और फिर आज उस चौथे गुणस्थान में होने वाले प्रत्यक्ष अनुभव की गहराई में जाना है।
बहुत सूक्ष्म गहरा भाव है निर्विकल्प अनुभूति में, स्वसंवेदन प्रत्यक्ष अनुभव में। भले केवली भगवान के जैसा वहां अनुभव नहीं होता, मगर फिर भी पूरा का पूरा भाव ग्रहण हो गया। नोट का एक एक नोट का नंबर पता नहीं है, मगर जैसे ही सौ रुपये का पूरा एक बंडल दस हजार रुपये ऐसे हाथ में पकड़ा है, तो वो जो बल कैसा आता है कि मैं दस हजार का मालिक हूं। तो वो जो मालिक मानता है उसे एक एक नोट का नंबर नहीं पता, और जरूरी भी नहीं है। स्वयं को मालिक मानने के लिए ये जरूरी नहीं है। तो ऐसे ही एक एक गुण का और एक एक प्रदेश का विस्तार से जानना जरूरी नहीं है उस अहोभाव को लाने के लिए कि मैं परमात्मा हूं। उसके लिए उसका भाव ग्रहण करे, बस इतना ही पर्याप्त है। उसने मात्र भाव ग्रहण किया, ऊपर की एक नोट को देखा है और पीछे की एक नोट को देखा है, अंदर की नोट को देखा ही नहीं, और फिर भी वो मान लेता है कि दस हजार का मालिक मैं हूं। ऐसे ही सिर्फ दो गुण को समझा कि ज्ञान स्वभावी हूं, आनंद स्वभावी हूं, मैं ज्ञानानंद स्वभावी हूं। इतना अनुभव हुआ कि अनंत गुण अंतर में गर्भित है, एक एक करके विस्तार से जानता नहीं, फिर भी वहां आनंद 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 ज्ञायक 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 का आनंद भोगता है। ऐसा ज्ञायक का आनंद कि वहां पर इतना भी विकल्प नहीं है कि मैं अनंत गुणों को नहीं जानता हूं, इतना भी भाव नहीं है कि असंख्य प्रदेश में कैसा विस्तार होता है, संकोच कैसा होता है, कोई भाव नहीं है। वो बंडल को ऐसे मोड़ दे, फिर फैला दे, फिर उस नोट को हाथ में लेकर के घुमाए, कुछ भी करे, वो नोट का कैसा आकार, कैसी मुड़ी हुई, कहाँ की कैसी, कोई विकल्प नहीं है। ऐसे ही ज्ञानी को आत्मा की निर्विकल्प अनुभूति होते ही एक सहज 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 धारा होती है। ऐसी सहज धारा, निर्विकल्प अनुभव, छदमस्त अवस्था में ऐसी धारा केवल ज्ञान होने के बाद में नहीं हो, ये अभी की भूमिका की बात है। केवल ज्ञान प्रकट होने से पहले ही वह दशा प्रकट हो गई। हे चैतन्य परमात्मा, अंतर में ये चैतन्य स्वरूप की ऐसी जागृति, न्यायक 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 की जागृति कि ये निरंतर मुझे यह ज्ञान का अनुभव हो रहा है।
जिसमें इंद्रियों के परमाणु का मिलावट मिलना ही नहीं। ऐसा जो ज्ञान चौथे गुणस्थान में रह करके ये श्रद्धा हो गई, ये भावश्रुत ज्ञान प्रकट हुआ और वीतराग परिणति प्रकट हुई। एक सहज रूप से धारा बहती है। ये धारा के भी दो भाग भाग है। एक है कि वह जो निर्विकल्प अनुभूति के काल में बहने वाली धारा, और एक धारा ज्ञान की ऐसी बहती है निर्विकल्प अनुभव हो या न हो उसकी अपेक्षा नहीं है, वो भाव स्रोत ज्ञान की धारा है, वो विकल्प के काल में भी होता है। तो एक है, एक है कि निर्विकल्प अनुभूति की धारा, जानना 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 जानना, वह धारा। मगर उसमें क्या अंतर होता है? एक जो धारा है वो एक धारा उपयोग रूप है और एक धारा है वह उपयोग की मुख्यता नहीं है। वहाँ राग के विकल्प से अलग हुआ जो ज्ञान अपने में रह करके ही परिणमित हो रहा है उसकी बात है। इसका भाव बहुत सूक्ष्म है, कुछ जीवों को समझ में आ सकता है, मगर कुछ जीवों को ही समझ में आए और सबको न समझ में आए, उस वजह से इसकी निरूपणा मैं रोकूंगा नहीं, करूंगा। वो कुछ जीवों को इसके गहरे भाव को उतने एक आध जीव भी समझ ले कि जो ज्ञान की धारा चौथे गुणस्थान में एक है निर्विकल्प अनुभूति के काल में, वह उपयोग रूप है। क्योंकि निर्विकल्प अनुभव में जैसे ऐसे समझो 48 मिनट से ज़्यादा काल के लिए उपयोग तो एक जगह टिकता नहीं है ना, उपयोग तो पलटता है। तो वो जो अंतर्मुहूर्त के लिए ही वो धारा चलती है, वो उसका मतलब क्या कि पहले समय में किसको जाना, आत्मा को जाना, दूसरे समय में आत्मा को जाना, तीसरे समय में आत्मा को जाना, चौथे समय में आत्मा को जाना। तो ये उपयोग का विषय पहले समय में आत्मा, दूसरे समय में आत्मा, तीसरे समय में आत्मा, चौथे समय में आत्मा, तो आत्मा ही उपयोग में आया ना, निरंतर उपयोग में आत्मा आया, तो उसे कहते हैं कि ज्ञान धारा प्रवाह से परिणमित हो रहा है। ये ज्ञान की कैसी धारा है? अखंड धारा है। अखंड धारा कि पहले मैं आत्मा को जाना, फिर आत्मा को जाना, फिर आत्मा को जाना, फिर आत्मा को जाना, ये ध्यान के काल में प्रकट होने वाली वह अखंड धारा है। और दूसरी एक अखंड धारा जो है वह ध्यान वाली नहीं है, वह उपयोग वाली नहीं है। वह जो अखंड धारा है जो सम्यक दृष्टि ज्ञानी धर्मात्मा को 24 घंटे चलती है।
उसका उससे कोई संबंध नहीं है कि वहां पर आत्मा को जाना या जगत को जाना। वह दुकान पर बैठा है, रुपये गिनता है, वह खाना पकाता है, वह कोई भी कार्य करे, यहाँ तक कि पांचों इंद्रियों के विषय के भोगों को वह भोगता हो, तब भी वह जो अखंड धारा चलती है, वह अखंड धारा राग से न मिली हुई, राग से भेद ज्ञान करती हुई, ऐसी ही वह धारा चलती है। जानना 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 जानना, वह धारा। वहां जरूरी नहीं है कि भगवान आत्मा ज्ञान का ज्ञेय बनता हो। ज्ञान का ज्ञेय कोई भी पर पदार्थ बने, फिर भी वह ज्ञान पर में जाता नहीं है, वह ज्ञान उस विकल्प में जाता नहीं है। ऐसी ही सम्यक दृष्टि को सम्यक दर्शन सहित का जो ये ज्ञान का जो जोर है, उस जोर की वजह से वह धारा चलती। चौथे गुणस्थान में, पांचवें गुणस्थान में ये जो धारा चलती है, और छठे गुणस्थान में ये जो धारा चलती है, ये दूसरे नंबर की है। कौन सी? कि जो परिणति की निर्मलता रूप जो सहज भेद ज्ञान की धारा, उसकी बात है। और श्रेणी के गुणस्थान में जो अखंड धारा चलती है, वह श्रेणी की मुख्यता से है, वह उपयोग की मुख्यता से है। क्योंकि आठवें गुणस्थान, वैसे तो सातवें गुणस्थान के दूसरे पार्ट में वो सातिशय अप्रमत्त और स्वस्थान अप्रमत्त, ऐसे दो भेद है ना। दूसरे पार्ट का नाम स्वातिशय अप्रमत्त, पहले भाग का नाम स्वस्थान अप्रमत्त। तो वहां से सातवें गुणस्थान से ही निर्विकल्प ध्यान की धारा चालू हो गई। सातवें में निर्विकल्प, आठवें में निर्विकल्प, नौवें में निर्विकल्प, और वहां भगवान आत्मा ही ध्येय है, भगवान आत्मा में ही उपयोग है। इस वजह से वह अखंड धारा, वह मुनियों की उप-, उपयोग वाली जो अखंड धारा है, वह मुनियों की अपेक्षा से है, वह सातवें गुणस्थान के ऊपर की अपेक्षा से है। और हमारे लिए जो अभी है वो ये सहज धारा, जो विकल्प हो तो भी, माने चौथे पांचवें छठे गुणस्थान में अभी इसको समझना है कि देह की किसी भी क्रिया के काल में सम्यक दृष्टि ज्ञानी को ये ज्ञान अलग ही क्यों अनुभव में आता है, उसमें मिला हुआ दिखता ही नहीं है भगवान। ओ ओ ओ, पूरा का पूरा उसमें स्वरूप जो अंतर में अनुभव में आता है। ऐसा ही दूर, ये तुम्हारा देह जितना दूर दिखाई देता है, उतना ही यह देह भी दूर दिखाई देता है। दर्पण में दिखाई देने वाला जो देह का प्रतिबिंब है, वह प्रतिबिंब जितना दूर दिखाई देता है, यह देह भी उतना ही दूर दिखाई देता है।
ऐसा ही दूर दिखाई, क्योंकि अनुभव में ज्ञान आता है। अब तुम सामने हो, तुम्हारे साथ में हाथ मिलाया तो तुम्हारा देह जितना दूर दिखाई देता है उतना ही ये देह दूर दिखाई देता है। फिर हाथ तुम्हारे साथ में मिलाया और फिर हाथ वापस ले लिया, मगर सम्यक दृष्टि को यह जागृति हाथ वापस लिया नहीं। जैसे ये ऐसा मिलन हुआ, एक चम्मच है और थाली में हलवा है और चम्मच से हलवे को पकड़ा है और फिर चम्मच को फिर जीभ तक लेकर के आए। जब हलवा जीभ पर आया है तब वह थाली कितनी दूर दिखती है। जितनी थाली दूर दिखती है उतनी ही चम्मच भी दूर दिखती है, क्योंकि थाली अनुभव में नहीं आ रही है। जो मीठापन अनुभव में आ रहा है वो थाली का नहीं है, ऐसे ही वो मीठापन जो अनुभव में आ रहा है वो चम्मच का भी नहीं है, वो हलवे का ही अनुभव है। तो थाली की भांति ही चम्मच को दूर देखता है। ऐसे ही सम्यक दृष्टि दूसरे के देह को तो दूर देखता ही है, मगर ये देह को भी उतना ही दूर देखता है, क्योंकि जो अनुभव में आ रहा है। इसलिए तो भोगों को भोगने के काल में पत्नी के साथ में रहता हुआ भी पत्नी के देह को जितना दूर देखे, उससे यदि थोड़ा कम इस देह को दूर देखेगा तो मिथ्या दृष्टि है। देखे तो इतना ही दूर दिखाई दे, क्योंकि ज्ञान अंतर में अनुभव में आता है। वो देह तो देह में ऐसा पड़ा है, मगर अनुभव में ज्ञान आता है। ऐसे ही जब से जैसे ही तो भोजन के लिए कुर्सी पर बैठा और कुर्सी से उठा, जैसे तुझे कुर्सी दूर दिखाई दे, ऐसे ही ये देह दूर दिखाई दे। जैसे तू जमीन पर चलता है, जमीन जैसे तुझे दूर दिखाई दे, ऐसे ही ये देह भी, ये पैर जैसे जमीन पर तूने कदम आगे बढ़ाए कि दूर दिखाई दे। ऐसा ही सब दूर दिख, क्योंकि अंतर में अनुभव प्रमाण है। ऐसा अनुभव का जोर, ये पेड़ जितना दूर दिखाई देता है, कितना दूर है, क्या रिश्ता है, उस पेड़ को कौन ध्यान रखता है, इस पेड़ की सुरक्षा कौन करता है, कौन इसे नहलाता है, कौन इस पेड़ को खाना देता है, पानी देता है, इस देह को, ये देह कितना इन, ये पेड़ कितना इंतजाम करता है। जैसे एकेंद्रिय है, नारियल के पेड़ देखते हैं कितने ऊंचे हो जाते हैं, उसके माता पिता नहीं है। ये माँ बाप का कितना बड़ा भ्रम है कि बेटे को हम बड़ा करते हैं। नारियल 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 के पेड़ कितने ऊंचे हो जाते हैं, बिना माँ बाप के हो जाते हैं कि नहीं?
तो ऐसे ही इस देह की क्रिया में ये देह रुष्ट पुष्ट है, स्वस्थ है, बीमार नहीं है। क्यों नहीं है? मैंने देह का ध्यान रखा, ये भ्रम छूट जाता है। मैं माने ज्ञान और ज्ञान परमाणु का ध्यान नहीं रखता, ज्ञान ज्ञान में रहकर जानने रूप परिणमित होता है। ऐसा अंतर में जिसके अंतर में जोर आया, ओ हो हो हो, भावलिंगी मुनि की वह दशा प्रकट हुए बिना नहीं रहेगी। हे चैतन्य परमात्मा, हे ज्ञान दीपक, अंतर में तू ऐसा मस्त हो, ऐसी चैतन्य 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 की मस्ती के अनुभव में ज्ञान, ये देह तो है ही नहीं पूरा, क्योंकि परमाणुओं के पास में रहने से उन परमाणुओं का अनुभव कैसे होगा? ऐसे ही ये विकल्प की उत्पत्ति होगी, तो विकल्प की उत्पत्ति में भी ज्ञान और दर्शन को मिलता हुआ नहीं देखेगा। ये धारा जो है ज्ञान की अखंड धारा है। चौथे गुणस्थान में सम्यक दृष्टि ज्ञानी धर्मात्मा को स्वयं के अनुभव के प्रमाण से ये ज्ञान इतना दूर दिखाई दे, ज्ञान से ये विकल्प इतना दूर दिखाई देता है और ये ज्ञान में ब्रेक नहीं पड़ता। नया नया ज्ञेय बदलता है, ज्ञेय बदलता है, मगर उसमें बीच में अंतराल कहाँ पड़ा? ओ हो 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 हो, वह अखंड धारा, ज्ञेय बदला मगर वह धारा तो ओ हो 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 हो, अखंड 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 अखंड, ये निरंतर बहती धारा। पहला ऐसा हो, पहले पूर्णिमा का चांद पानी में प्रतिबिंबित हुआ, अब एकम का दूज का, तो ऐसे चांद प्रतिबिंबित हुआ। अब छोटा बड़ा छोटा बड़ा ऐसे चांद का आकार बदला और पानी में प्रतिबिंब पड़ा, तो वहां पर अवस्था पानी की नई नई हुई न, कि पहले आकार अलग था फिर बाद का आकार अलग है, तो अवस्था नई नई हुई। मगर उसमें बीच में एक मिनट के लिए पानी वहां जो नदी में बह रहा था वो वहां थोड़ी देर नहीं बहा, ऐसा नहीं हुआ। पानी में जो प्रतिबिंब पड़ता है वो पूर्णिमा का चांद पहले चतुर्दशी का था, त्रयोदशी का था, तो वो प्रतिबिंब जो पड़ता था वो प्रतिबिंब में अंतर पड़ा है। तो प्रतिबिंब जो पड़ता है उसमें नया नयापन आता है, उसमें क्या हो गया? पानी के बहते प्रवाह में खंड नहीं पड़ा है ना, ऐसा मैं चैतन्य परमात्मा हूं। इसलिए चौथे गुणस्थान में ओ हो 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 कोई भी ज्ञेयों को ज्ञान में प्रतिबिंबित होता हुआ ज्ञानी देखता हो, मगर ज्ञान की धारा में खंड नहीं पड़ता, ऐसा अखंड धारा प्रवाह चल रहा है। और ये अंतर में सम्यक दृष्टि को अनुभव में आता है, ये अनुभव में आता है। हे चैतन्य परमात्मा, ऐसा अंतर में चैतन्य का जोर कि ज्ञेयों की अब तुझे अपेक्षा नहीं लगेगी कि कौन सा ज्ञेय। तो घर में रह कर के इस प्रकार से धार्मिक हो सकता है, तो फिक्र मत कर। तो पत्नी के साथ में, बच्चों के साथ में, परिवार के साथ में, तू जहां पर भी रहे, तू पशु की पर्याय में रहे, शेर की पर्याय में, वाघ की पर्याय में, कुत्ते बिल्ली की पर्याय में, तू जहां पर भी रहे, कोई भी ज्ञेय आंख से अब दिखाई नहीं देता, कान से अब सुनाई नहीं देता, इंद्रियां शिथिल हो गई, अब खाली स्पर्श होता है, अब खाली चखने में आता है, अब चमड़ी भी रूखी सूखी हो गई, अब बुढ़ापा आया, अब चमड़ी भी रूखी सूखी हो गई, मगर जीभ से रस का पता चलता है। मगर रस भी अब बीमार रहता हूँ तो बस मीठा खाता हूँ तो कड़वा रस आता है, अब उसका भी ठिकाना नहीं है। कैसी भी देह की स्थिति हो और कैसा भी ज्ञान होता हो, मिठाई का ज्ञान कड़वा होता है। सामने रमेश आ रहा है और सुरेश दिखाई देता है। कोई बोलते हैं कि यहाँ आओ और सुनाई देता है कि वहां जाओ। तो ऐसा एक देह ऐसा हो जाए, मगर फिर भी अंतर में तेरी रुचि ज्ञेयों में नहीं है, तेरी रुचि ज्ञेयों में नहीं है, तेरी रुचि पूर्णिमा के चांद में नहीं है, चतुर्दशी के चांद में नहीं है, तेरी रुचि है वो धारा पानी की अखंड बह रही है न, वह टूटी नहीं है न। और प्यासा हमेशा यही देखता है कि पानी बह रहा है या नहीं, प्यासे को और कोई लेना देना नहीं है। ऐसे ही जो ज्ञान का चैतन्य का दीवाना है, ओ हो हो हो, वहां तो सिर्फ ऐसा हो भगवान, वहां तो सिर्फ ऊपर का चांद जो है ना वही प्रतिबिंबित होता है। हम यहाँ बैठे हैं और यहाँ बैठे बैठे एफिल टावर ज्ञान में जानने में आया, स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी ज्ञान में जानने में आया, ताजमहल ज्ञान में जानने में आया। कोई भी ज्ञेय अब ऐसे यहाँ पर बैठे बैठे जरूरी नहीं है कि ये आंखों के सामने ही वो वस्तु होनी चाहिए। वस्तु कहीं पर भी हो और ज्ञान में जानने में आ जाए। वहां तो चांद बिल्कुल ऊपर ही चाहिए पानी में प्रतिबिंबित होने के लिए, ज्ञान में तो ऐसा कुछ भी नहीं है। कोई भी व्यक्ति कहीं पर भी हो और यहाँ पर स्मरण में आ जाता है और फिर ज्ञान का विषय बन जाता है। इसलिए उन ज्ञेयों की अपेक्षा ही नहीं है, मात्र ज्ञान की अखंड धारा बह रही है न, ज्ञान टूट नहीं गया है न। ऐसा जो अखंड ज्ञान है, ऐसा जो चांद के बिना ऐसा जो ज्ञान की धारा का बहना है, ज्ञेयों के मिश्रण के बिना अखंड ज्ञान की धारा बहती है, ये ज्ञान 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 मात्र भगवान आत्मा ही मैं हूँ। ओ हो हो हो, ये ज्ञान का जानना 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 जानना, इसमें अनंत पुरुषार्थ है। ओ भगवान, अनंत पुरुषार्थ है। लगता नहीं है कि इसमें क्या किया, भूखा रहा, प्यासा रहा, कौन सा धर्म किया, कौन सी तपश्चर्या की, दिखाई नहीं देता। मगर इसमें ऐसा धर्म अज्ञानी को दिखाई नहीं देता। यहाँ मुनिवर रामसिंह आज जो दोहा है उन्यासी, इस दोहे में भगवान आत्मा को बिल्कुल राग से, विकल्प से न्यारा, ऐसा निरंजन और ज्ञान दर्शन ही जिसका स्वभाव है, और भगवान आत्मा ही मोक्ष है, मोक्ष मार्ग है। हे मूढ़, तू इस स्वरूप को समझ। तो मूढ़ क्यों है? वो मूढ़ता का कारण यहाँ बताते देखो। अणु निरंजनु देऊ पर अपादन सणनाणु अप्पा सच्चउ मोख पहु एह उ मूढ़ वियाणु। आत्मा ही उत्कृष्ट निरंजन देव है, आत्मा ही दर्शन ज्ञान है, आत्मा ही सच्चा मोक्ष पथ है। हे मूढ़ तू जान। ओह, ऐसा ये स्वरूप। पिछले कुछ दोहे से इसी पर ही आपको लगता होगा मुनिवर रामसिंह बार बार इसी पर ही क्यों बताते हैं कि मैं ज्ञान स्वरूप हूं, दर्शन स्वरूप हूं। ये ज्ञान पर ही इतना जोर क्यों दे रहे हैं? क्योंकि उस जमाने में भी देह की क्रिया में धर्म मानने वाले ऐसे जीव थे जो वितरागी परमात्मा की वाणी को अपनी मति कल्पना से लेकर के इस प्रकार से निरूपणा करने वाले शुरू हो गए थे। भगवान आत्मा का धर्म, ये भगवान आत्मा का धर्म है, मगर उसको देह में घटित किया, क्रियाकांड में घटित किया और इतना इतना खतरनाक तक पहुंच गया कि यह चैतन्य परमात्मा की वाणी अब रुचती नहीं है। वो ऐसे ऐसे मूढ़, उसे मूढ़ नहीं कहे तो क्या कहेंगे। मुनिवर रामसिंह के शब्द है, मुनिवर रामसिंह के शब्द है, ये मूढ़ है जो चैतन्य परमात्मा को नहीं समझता, जो आत्मा को देव नहीं मानता और मंदिर में ही मंदिर में देव मानता रहता है, वह मूढ़ है। वितरागी परमात्मा के दर्शन किए बिना मैं पानी नहीं पीता, क्योंकि बचपन से मैंने ये नियम लेकर के रखा है, ये नियम लेकर के रखा है। क्यों माँ बाप ने सिखाया था, क्यों गुरु ने सिखा दिया था, उन्होंने सिखाया था इसलिए करता है ना। ये भी गृहीत मिथ्यात्व है, यहाँ पर आकर के सीखा है, तुरे स्वयं का तेरा कोई निर्णय नहीं है, अगृहीत छूटा नहीं है, गृहीत कैसे छूट गया, निश्चय प्रकट हुआ नहीं है, व्यवहार कहाँ से आ गया। मगर वो भ्रम पैदा हो जाता है और ऐसा मानता है कि जिंदगी भर कि बस ये ऐसा ही। भगवान आत्मा के आश्रय से भी धर्म होता है और क्रियाकांड से भी धर्म होता है, ऐसा मानता है। क्या मानता है कि भगवान आत्मा के आश्रय से भी धर्म होता है और क्रिया करने से भी धर्म होता है। अरे तुम ऐसा कैसे कहते हो? तो कहता है कि वितरागी परमात्मा ने अनेकांत धर्म बताया है। अनेकांत का अर्थ क्या? एकांत से नहीं लेना, आत्मा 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 से धर्म होता है, ये एकांत हो गया। इसलिए ऐसा कहो कि आत्मा से तो आत्मा से धर्म होता है और देह की क्रिया से भी धर्म होता है, ये अनेकांत हुआ। ऐसे अनेकांत घटित किया, ऐसे अनेकांत घटित किया। ओ हो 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 हो। और गुरुदेव क्या कहते थे मालूम है? अनेकांत का मतलब होता है कि अस्थि स्वरूप और नास्ति स्वरूप, ये दोनों का हम स्वीकार करते हैं, ये अनेकांत है।
भगवान आत्मा के आश्रय से धर्म होता है और भगवान आत्मा के आश्रय के बिना धर्म नहीं होता है। ये दोनों का स्वीकार अस्थि से कहा तो भगवान आत्मा के आश्रय से धर्म होता है, नास्ति से कहा तो भगवान आत्मा का आश्रय न ले तो धर्म नहीं होता है। ये दोनों का स्वीकार करना, ये अस्थि और नास्ति दोनों पक्ष का स्वीकार किया, ये अनेकांत का स्वीकार है। ऐसा नहीं है कि अमृत को पीने से भी जिंदगी मिल जाएगी और जहर को पिएगा तो भी जीवन मिल जाएगा। ऐसा अनेकांत घटित नहीं करना है। अज्ञानी ने ऐसे घटित करके वो जो क्रिया का देह का रस था उस रस को छोड़ा नहीं, और सम्यक दृष्टि ज्ञानी का ऐसा जोर अंदर में आया। ऐसे मूढ़ों का क्या कहना। ओहो, जो ऐसा चैतन्य परमात्मा स्वरूप भूल करके ये धर्म के स्वरूप को विपरीत ग्रहण करता है, और सब के सब एक ऐसी भीड़ है ना, मूढ़ों की भीड़ है, यह मूढ़ अकेला नहीं है। एक आदमी को ऐसा भ्रम हो गया कि मैं आकाश में उड़ सकता हूं, और वह आदमी तीसरी मंजिल पर था, खिड़की खुली थी, तो उसे यह भ्रम हो गया और उसने क्या चमत्कार दिखाया। थोड़ी ही देर में वो अस्पताल में पहुंच गया, बेहोश था, होश आया, उसके पास में उसका मित्र था। उसके मित्र को पूछा कि भाई क्या हो गया, मैं कहाँ हूं अभी? तो मित्र ने कहा कि चिंता मत करो, तुम हॉस्पिटल में हो। मगर हॉस्पिटल में क्यों हूं? तो बोले तुम्हें ऐसा लगने लगा था कि तुम उड़ सकते हो और उस समय तुम तीसरी मंजिल पर थे, तो तुम उड़ने गए कि सीधे ही नीचे गिरे कि हड्डियां टूट गई है तुम्हारी, बड़ी मुश्किल से बचे हो। उसने कहा तू मित्र था, तू कहां था? बोले मैं भी तीसरी मंजिल पर था। तो तू तीसरी मंजिल पर था तो तूने मुझे नीचे गिरते हुए बचाया क्यों नहीं?
उसने कहा मुझे भी लग रहा था कि मैं भी उड़ सकता हूं, मगर जब तू उड़ने गया मैं भी तेरे पीछे ही उड़ने आ रहा था, मगर मेरे पजामे का नाड़ा थोड़ा ढीला था, तो मैं नाड़ा फिट बांधने के लिए थोड़ा रुका, उतनी देर में तू नीचे गिर गया था, इसलिए फिर मैं नहीं गिरा, मैं रुक गया। मगर जैसा तेरे को लग रहा था कि तू उड़ सकता है, मेरे को भी लग रहा था मैं उड़ सकता हूं। यहां हरेक अज्ञानी को लगता है कि क्रियाकांड करके वो धार्मिक हो रहा है, कौन किसको रोके, सब के सब शराब के नशे में बैठे। कोई ढीला है वो इतना मार नहीं खाता, जो तैयार होकर के बैठा है वो उड़ता है, आकाश में उड़ता है। सम्यक दृष्टि ज्ञानी धर्मात्मा ये कहते हैं भगवान कि शराब का नशा उतर जाए, और अब नहीं उतरेगा तो कब उतरेगा। एक ही चैतन्य का जोर ला, अब बहुत हो चुका। देह की क्रिया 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 क्रिया, कितना लोभ क्रिया का। पहले वो पाप का लोभ था, अब पुण्य का लोभ। ये पुण्य का लोभ, और थोड़ा पुण्य कमा लो, और थोड़ा पुण्य कमा लो, बस भाई बहुत कमा लिया। ये जो तपश्चर्या करने वाले तपस्वी लोग हैं ना, बहुत से ऐसे तपस्वी हैं यहाँ पर भी सामने बैठे हैं। पर्युषण के टाइम पर ये व्रत तप करने वाले कैसी ऊंची ऊंची तपश्चर्या करते हैं। अब उनको कोई कितना भी समझाए कि भूखा रहने से सिर्फ धर्म नहीं हो जाएगा, सिर्फ भूखा रहेगा, देह की क्रिया करेगा, धर्म कैसे होगा? इतना पुण्य तो बंधेगा न, पाप से तो बचेंगे न, पाप से तो बचेंगे न, पुण्य तो होगा। उस पुण्य के रस के कारण ही वो निकल नहीं पाता। वो कहते हैं ना, बाजार भरता है तो वहां पर वो जो हाट होती है, छोटी छोटी दुकानें लगती है। तो एक आदमी था, उसने भी अपनी दुकान वहां लगाई थी, मगर शाम हो गई, सब लोग उस मेले में से जाने लगे।
सब लोग दुकान भी बंद करने लगे, मगर ये आदमी है वो दुकान को बंद नहीं करता। उसने क्या सोचा कि थोड़ी देर और खुली रख लेता हूं और थोड़े कस्टमर ज्यादा आएंगे, थोड़ी कमाई और ज्यादा हो जाएगी। वैसे भी घर जाकर के पत्नी की डांट सुनना, लड़ाई झगड़ा करना, इससे अच्छा यहां पर थोड़ा व्यापार कर लूं। और लोभ तो था ही, वहीं पे ही पड़ा रहा। अंधेरा हो गया, रात हो गई, तो भी वहीं पे ही डेरा डाल करके। रात के टाइम पर कोई ग्राहक तो आया नहीं, मगर लुटेरे आए, जितना सामान था वो सामान लूट करके चले गए और दिन भर की जो कमाई थी वो भी लेकर चले गए। ये ज्यादा लोभियों का ये हाल होता है कि और थोड़ा पुण्य कर लो, और थोड़ा पुण्य कर लो, तेरे पुण्य करने के चक्कर में वो मिथ्यात्व नाम का पाप बचेगा और तेरा पुण्य किधर चला जाएगा पता नहीं। क्योंकि तो पुण्य जो कर रहा है उसमें जो पुण्य का रस है वही तो मिथ्यात्व नाम का पाप है। एक विचार आता है कभी, पुण्य पुण्य पुण्य, मगर वो जो पुण्य का रस है वो सबसे बड़ा पाप है, वो मिथ्यात्व है। और उस पाप से छूटने का उपाय हमें इस पंचम काल में गुरु ने बताया है भगवान। और वो जो बताने पर भी जो नहीं सुनता उस मूढ़ का क्या कहे, मूढ़ का क्या कहे, ओ हो हो, उसे तो मूढ़ भी क्या कहना, मूढ़ शब्द भी थोड़ा ऊंचा शब्द है। अमेरिका में चुनाव हुए थे न, तो उस चुनाव में वो फोर्ड और कार्टर इनके बीच में चुनाव हुए। तो चुनाव के बाद में वो फोर्ड का एक विरोधी था, अमेरिका का राज्य है टेक्सास, टेक्सास में एक रेस्टोरेंट में कुछ मित्र इकट्ठे हुए थे। तो एक आदमी ने जोर से कहा कि ये जो फोर्ड है, ये फोर्ड गधा है। फिर उसे लगा कि ये वाक्य मैंने थोड़ा ज्यादा खतरनाक बोल दिया इतने लोगों के सामने, ये फोर्ड गधा है ये नहीं कहना चाहिए। उसने तुरंत वाक्य बदल दिया कि फोर्ड घोड़ा है।
वहां पर रेस्टोरेंट में एक पहलवान था, वो पहलवान आया और आकर के इस आदमी को इतने मुक्के मारे, वहीं पर ही गिरा दिया। इसने कहा कि क्या गलती हो गई मेरी? उस पहलवान ने कहा तूने घोड़े का अपमान कर दिया, तूने फोड़ को घोड़ा कहकर के घोड़े का अपमान किया। तो ऐसे क्रियाकांडियों को मूढ़ कहने में भी मूढ़ का अपमान है, ये तो उससे भी बदतर है। जो ये भगवान आत्मा को नहीं मानते हैं, भगवान आत्मा शब्द सुनते ही जिनको ऐसा अहोभाव नहीं आता। मुनिवर रामसिंह ऐसे ऐसे कठोर शब्द का उपयोग करते हैं, मगर उनकी कठोरता के पीछे भी इतनी करुणा है, क्योंकि वो जानते हैं हे ज्ञान दीपक, एक और ज्ञान का सिंधु है और दूसरी ओर भव का सिंधु है। ज्ञान का सागर ये तुझे प्यारा है कि भव का सागर प्यारा है। अब ये तू चुनाव कर, तुझे तो मिला, ओ हो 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 हो, तुझे तो मिला, मगर उसका तो उपयोग कैसे करता है। ये चैतन्य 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 परमात्मा की पुकार को सुन करके निरंतर ऐसा ही पुरुषार्थ तेरा चले। बस बिल्कुल जड़ मूल से देह की क्रिया, ये क्रिया वह क्रिया, उससे स्वच्छंदी नहीं होता, उससे स्वच्छंदी नहीं होता, उससे अंदर का अंदर का अंदर का बल आता है, न्यायक का बल आता है। ऐसे ही ज्ञान है, ज्ञान है, ज्ञान है, ज्ञान है। इस ज्ञान की धारा में, ये ज्ञान की धारा में ये कहाँ ब्रेक पड़ा, ये धारा तो चलती रही नहीं, ये धारा चलती रही। अभी मैं यहाँ बैठा हूं, यहाँ बड़ा कोबरा है, बड़ा सांप है यहाँ, वो कभी भी डस सकता है, ये यहां से आकर के कभी भी वो डस सकता है। और अभी तो उजाला है, क्योंकि आप लोगों को चेहरा दिखाना है, मगर सांप को तो चेहरा दिखाना नहीं है, तो अभी लाइट बंद हो जाएगी। सांप काटेगा तो क्या हो जाएगा, काटेगा तो क्या होगा मालूम है? ज्ञान का ज्ञेय बदल जाएगा। ये मनुष्य का शरीर जो अभी ज्ञान में जानने में आता है, फिर देव का शरीर ज्ञान में जानने में आएगा।
तो ज्ञान का ज्ञेय बदल जाएगा। उस बहते पानी के प्रवाह में जो कुछ अलग प्रकार का चांद था, फिर कोई दूसरा चांद प्रतिबिंबित होगा। ये भी तो एक चांद है ना, ये मनुष्य का शरीर, ऐसे ही फिर वो शरीर वो प्रतिबिंबित होगा। मगर जोर कहां पर देना मालूम है? जोर ये कि इस देह में रहता ही नहीं है। जो ज्ञान, ज्ञान की धारा में वहां ब्रेक हुआ, स्वर्ग में गया तो कि थोड़ी थो, थोड़ी देर के लिए रुक जाओ, जानने का प्रवाह नहीं होगा, जानना जानना नहीं होगा, ऐसा तो नहीं होगा ना भगवान, ये ज्ञान की धारा तो चलती रहेगी ना। तो तेरा ऐसा ही चैतन्य का जोर के कोई भी ज्ञेय हो, ज्ञान की धारा नहीं टूटती है ना, बस तो उस पर दे। ज्ञान की धारा तो निरंतर बह रही है ना। ऐसा अंतर में जोर, इसी के बल पर तेरे अंदर में वह दृष्टि प्रकट होगी कि तीन लोक के किसी भी प्रदेश पर रहने पर भी मेरी ज्ञान की धारा में ब्रेक नहीं पड़ता। और अनंत काल बीतने पर भी देह के टुकड़े हुए, देह बदल गया, देह जल गया, देह राख होकर के कहाँ उड़ रहा है पता नहीं, मगर फिर भी ज्ञान का जानना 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 जानना, इसे कोई रोक नहीं पाया। पानी को कोई रोक दे चेक डैम बना करके, हवा को कोई रोक दे बड़ा किला बना करके, ये हवा और पानी ये रुक सकते हैं, ये रुक सकते हैं। सरहद पर मनुष्य को रोका जा सकता है, मगर इस ज्ञान की धारा को कैसे रोकेगा? तो राख को घड़े के अंदर बंद कर देगा, गंगा में नहीं बहाएगा कि अभी रखता हूं, बाद में, बाद में बहाऊंगा। ज्ञान को तो बांध नहीं सकता, ज्ञान को घड़े में बांधा नहीं जा सकता। यह ज्ञान निरंतर बह रहा है और उस बहते हुए अखंड ज्ञान के धारा के प्रवाह में, ये प्रवाह में अपनी ध्रुवता को तू बिल्कुल जैसी है ऐसी ही सत्ता मात्र देख ले। तो दोनों पक्ष को तू देखना, ज्ञान के धारा प्रवाह से अखंड बहते प्रवाह को तू जान, और उसमें एक ध्रुवता जो है, जो ध्रुवता, उस ध्रुवता का टिक करके रहना, बस उसको मात्र उसे सत्ता कहते हैं। क्या कहते हैं? सत्ता कहते हैं, सत्ता कहते हैं। तीन बात समझना, आज तीन बात समझ ले। पहली बात, दूसरी बात, तीसरी बात। पहली बात यह है कि पानी में चांद प्रतिबिंबित होता है, पहली बात। नया नया चांद प्रतिबिंबित होता है, अलग अलग आकार का चांद प्रतिबिंबित होता है, फिर भी फिर भी वह पानी निरंतर बह रहा है, खंड नहीं होता। ये दूसरी बात, पानी में खंड नहीं पड़ा, थोड़ी देर के लिए बीच में खाली अवकाश नहीं है, निरंतर बह रहा है, ये दूसरी बात। और तीसरी बात जो महत्वपूर्ण है, बह रहा है ना, मगर बह करके भी वह है क्या? पानी। बह करके भी वो है क्या? पानी। दूध नहीं है, छाछ नहीं है, दही नहीं है, पानी है। ऐसे ही निरंतर बहते ज्ञान के प्रवाह में ओ ओ ओ ओ ओ ऐसा ये ज्ञान के प्रवाह में ज्ञान है, ज्ञान है, ज्ञान है। ऐसा ही सम्यक दृष्टि का जोर इस ध्रुव ज्ञान सत्ता पर होने से उनकी सहज ज्ञान धारा चलती तो रहती है, उसे देहातीत कहते हैं। ओ हो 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 हो। हे चैतन्य परमात्मा, कितना इसका सूक्ष्म भाव समझ में आ रहा है ना भगवान, इतना सूक्ष्म है। हाँ, समझ में आया? ये तीन बात समझ में आई। पहली बात, ज्ञान की पर्याय के ज्ञेय बदलते रहे तो बदलते रहे। यहाँ जो मुनिवर रामसिंह ज्ञान दर्शन आत्मा का स्वभाव है और यही मोक्ष का मार्ग है, ये मोक्ष का मार्ग है। ये ओह, ऐसा स्वरूप है भगवान, ये मोक्ष का मार्ग है। ज्ञान के ज्ञेय बदलते रहे। अभी ये देह जानने में आता है, कोई दूसरा देह जानने में आए, ओहो हो हो, उसमें क्या, मगर ज्ञेय की रुचि कहाँ है? सिर्फ इतना ही, बस यही। चांद से मेरी प्यास नहीं छिपती, पानी से मेरी प्यास छिपती है। पहले ये दृढ़ता ला, ये जगत के ज्ञेयों से आनंद नहीं है, ये ज्ञान से आनंद है। और इसका अनुभव प्रमाण है, अनुभव ही ये प्रमाण है, क्योंकि आज तक इन ज्ञेयों ने मुझे कहाँ आनंद दिया है, इन वस्तुओं ने कितना आनंद दिया। घर में सब वस्तु पड़ी है ना, वस्तु सब पड़ी रहती है ना। बेटा मर गया, जवान बेटा मर गया, और वस्तु सब घर में पड़ी हुई है, कितना आनंद देती है। ये वस्तु यदि आनंद देती तो फिर उस समय क्यों नहीं देती?
और वह बेटा जिंदा था, क्या तब तुम्हें आनंद मिला था? यदि आनंद मिल गया होता तो दुकान के चक्कर काहे को काटता था, कमाई के लिए क्यों भागता था? बेटा तो तुझे मिल गया था न, तब भी तुझे आनंद नहीं था। अभी तू झूठा रो रहा है, तू झूठा रो रहा है। सत्य तो यही है, न बेटे से आनंद था न दुकान से आनंद है। वस्तु के होने से या न होने से कोई आनंद का संबंध नहीं है। ये आनंद स्वरूप भगवान आत्मा मैं हूं। हे ज्ञान दीपक, ऐसा आनंद स्वरूप भगवान आत्मा को देख, इसका प्रयोग कर। आज इस ज्ञान की अखंड धारा का प्रयोग करना। ज्ञान की अखंड धारा, अखंड धारा। केवली भगवान की बात अभी मत करना, माने मुनिराज की बात अभी मत करना। जो ज्ञान का ज्ञेय भगवान आत्मा ही बनता रहता है, उपयोग भगवान आत्मा में, ऐसी बात नहीं है। ऐसा यहाँ पर जो है यही कि जो भी ज्ञेय ज्ञान में झलकते हैं उन ज्ञेयों को इग्नोर करने की कोशिश कर। जो भी ज्ञेय है उसको बस ऐसे इग्नोर कर, जैसे पड़े हैं तो पड़े हैं, मगर उसको और उन ज्ञेयों के साथ में किसको लेना मालूम है? उस उन ज्ञेयों के साथ में ये इंद्रियों को भी ले लेना, उसको भी चांद की कैटेगरी में ले लेना, यहां मत लेना। पूरा पहले यही देखना, थाली और चम्मच ये दोनों बर्तन की कैटेगरी में डाल देना। तो सामने टीवी हो या आंख हो, तो टीवी को थाली देखना, आंख को चम्मच देखना, हलवा दोनों नहीं है। फिर पानी पीने के लिए तूने गिलास उठाया तो गिलास को उठाया तो गिलास को थाली देख ले, हाथ को चम्मच देख ले, और दोनों को एक कैटेगरी में रख। ये सब बर्तन की दुकानें हैं जहां सब ढेर पड़ा हुआ है। और फिर ज्ञान की सत्ता का जो अनुभव हो रहा है उसे अलग करके फिर इस धारा को देख। इसका स्वभाव है ये पलटना, जानना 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 जानना, ये पलटना स्वभाव है। हे चैतन्य परमात्मा, मैंने आप ज्ञान दीपकों को ये जो प्रयोग की बात कही है ना, आपके प्रति इतना भाव है कि होगा ये तेरे से, तो इस प्रकार से आज ये करना अखंड ज्ञान धारा। मैं तो आज ये प्रयोग करने वाला हूं, इसलिए आपको ये दिखा रहा हूं। निरंतर जो ज्ञान की अखंड धारा है, उस अखंड धारा में ज्ञेयों के भेद पर जोर नहीं है। उस अखंड धारा में ज्ञेय है ही नहीं।
जो परम कृपालु देव कहते हैं ना, ये ज्योति निरंतर अखंड ज्योति चल रही है। अखंड ज्योत की महिमा इस वजह से है। अखंड ज्योत, हम मंदिर में 24 घंटे दिया जलाकर रखते हैं, जरथुस को मानने वाले लोग जलाकर रखते हैं, हम भी 24 घंटे दिया जलाकर रखो। वो दिया प्रतीक है खाली, असल में ये बात है। और असली बात क्या है कि मानो दिए की ज्योत बुझ जाए और फिर 2 घंटे के बाद में जले, तो प्रश्न ये होता है कि वो ज्योति गई कहां पर और आई तो आई कहां से। वो बच्चे बच्चे की एग्जाम ली तो टीचर वहां पर, उन्होंने इंस्पेक्टर ने वहां जाकर के पूछा, एक बल्ब दिया जलाया, तो जैसे ही जलाया और कहा कि ये ज्योति कहां से आई, चलो बताओ। और बच्चे ने फूंक मार करके बुझा दी और कहा कि सर आप ये बता दो कि ये चाह कहां चली गई, आप कहां चली गई ये बताओगे तो मैं बता दूंगा कहां से आई थी। दोनों का सवाल का जवाब नहीं। यदि बीच में ज्ञान कहीं चला जाता तो कहां चला गया और आया तो फिर कहां से आया। इसलिए जाता नहीं है और आता भी नहीं है, ये धारा अखंड चलती रहती है। ये अखंड का भाव है भगवान, ये अखंड धारा चलती रहती है। ये जाएगा तो कहां जाकर के मिलेगा और आएगा तो किसकी तिजोरी में से आएगा। ये धारा तो अपने में अनादि अनंत चलती है। ये तो भगवान हमारा समोसरण है, मध्य रात्रि का समोसरण। तू जलसा कर, तू आनंद में रह, तू ज्ञान की अखंड धारा को भोगना भगवान। अखंड धारा चलती रहती है। आप समस्त परमात्माओं को प्रणाम करता हूं। प्रयोग करना। chaitanya chaitanya chaitanya.
अहो अहो श्री सद्गुरु करुणा सिंधु अपार, इस पामर पर प्रभु किया अहो अहो उपकार, अहो अहो उपकार।
देह सहित जिनकी दशा वरते देहातीत, उन ज्ञानी के चरण में हो वंदन अगणित, हो वंदन अगणित, हो वंदन अगणित, हो वंदन अगणित।